नमस्कार मैं हूँ आपके साथ नैना और आप देख रहे हैं नियूस साचिवन उत्राघंड हर दौर में भगवान पर पुलिस ने उद्योगिक छेतर में महारी के पास फैक्टरी के ड्रम से कैमिकल निकाल कर चोरी करने वाले तीन आरोपियों को गिरफतार किया है इसके साथ ही पुलिस ने आरोपियों के पास से चोरी का समान भी बरामत किया है वहीं आप पुलिस ने तीनों आरोपियों को कोट में पेशकर जेल भीज दिया है बतादे कि 2020-14 मई को पुलिस ने फैक्टरी प्रबंतख भारत खन्ना की तहरिर पर फैक्टरी में कारेरत दू मैनेजरों को पर ड्रमू से कैमेकल चोरी करने के आरोप में मुकदमा दर्श करने की मांगी थी वही मामले में पुलिस ने जुआज कर फैक्टरी के असपास लगी CCTV फुटेस खंगाले उसके बाद पुलिस ने बेती रात आरोपियों को चोरी किये गए माल के साथ गिरफतार कर लिया बता दे कि पुलिस ने आरोपियों के पास से 18,000 रुपे की नगदी 44 किलो IPI, 50 किलो ग्लिसरीन, 5 बोतल कोलीन और 7 बोतल हेंट सैनिटाइजर और समेत 244 बोतल फिनाइल और 10 ड्रम खाली IPI परामत की फिलहाल पुलिस ने कारिवाई करते हुए तीनों आरोपियों को कोट में पेश कर जेल भेज दिया है इस दुरान मामले को लेकर भगवानपुर थाने के प्रभारी निरिक्षक अमर्जिक्त सिंग ने बताया कि मामला दर्ज करने के साथ ही नामज़त तीरों आरोपियों को सामान समेत किरफ़तार कर लिया गया है और वहां से ड्रव में से ग्लेस्रीन निकाल कर चूरी करके देज दिया जाता वापस उसमें पानी भांके इनकी बोदाम में वापस रख दिया जाता तो इसमें दो लोगों के विरुद मुगतमा पंची कितुआ था जो इनकी कंपनी के इंप्लोई थे मुठाने में मुगतमा पंची किया गया उसके बाद में इसकी विवेचना आशिस सर्वांजी को ती गई तो इसमें फुल तीन दोगों की गरवदारी गी है दो लोग तो नाम दद दिया गये थे एक रोहित नाम का वैक्ती है जो कि इस गिलिश्रीम से अन्म्या को पात तयार करता था तो वो सबी पातों की बराबर दियुए है